आप सभी का स्वागत है Perfection IAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं अरविंद पांडे और हम फिर से जो है उपस्थित हो चुके हैं आज के इस नए सेशन को लेकर के, जिसमें हम लोग एक सीरीज कर रहे हैं करंट अफेयर और एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस को का डिस्कशन हम लोग का जो है डे बाय डे सेशन जो है कंटिन्यू हो रहा है। सो भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर के इसके पीवाईक्यू और इसके साथ साथ जो है आ, पिछले कुछ माह के करंट अफेयर जो इंडियन economy के संदर्भ में आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन प्रश्नों की श्रृंखला को लेकर के हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। दो एपिसोड हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तीसरा आज का सेशन जो होगा वो तीसरा सेशन होगा और ये प्रत्येक सेशन में आ, एक शॉर्ट जो है आ, कह सकते हैं फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस का ही सीरीज लेकर के हम लोग चल रहे हैं। इन फ्यूचर हम लोग इनकी संख्या को और बढ़ाएंगे और नंबर ऑफ द क्वेश्चन जो है ऑफ Current Affairs इसको और ज़्यादा इंक्लूड करने का प्रयास करेंगे। सो, बिना देर किए शुरू करेंगे सेशन। सेशन के सबसे पहले सब, सब, सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है और क्वेश्चन को रीड कीजिएगा और रीड करने के बाद एक स्मॉल पॉज जो है मैं आपको ज़रूर दूंगा ताकि आप जो है अपने तरीके से इसको इस आंसर को करने का प्रयास करें, इस प्रश्न को हल करने का प्रयास करें। सो द क्वेश्चन इज, भारतीय सरकारी बॉन्ड प्रतिफल, यानी कि जो इंडियन गवर्नमेंट का जो बॉन्ड है उसका जो रिटर्न है, उसका जो प्रतिफल है, निम्नलिखित में से किससे या किनसे आ, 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 में से किससे या किनसे होता है, यह आपका प्रश्न है। और आपको जो है किनसे प्रभावित होता है, आई थिंक से ये होगा, मुझे लगता है किससे प्रभावित होता है। आपका पहला ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है United State Federal Reserve Bank की कार्रवाई, दूसरा ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक की कार्रवाई, तीसरा ऑप्शन है मुद्रास्फीति एवं अल्पावधि ब्याज दर। तो ये तीन ऑप्शन दिए हुए हैं और पूछा जा रहा है इन तीनों ऑप्शन में से कौन से ऑप्शन से या कौन सी कार्यवाही से या कौन से एक्शन से जो भारतीय बाजार में जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स हैं वह उसके जो उसका जो रिटर्न है वो प्रभावित होता है। सो, सबसे पहला अगर ऑप्शन की बात करें तो United State Federal Reserve Bank की कार्यवाही, यानी कि जो यूएस का सेंट्रल बैंक है, अगर वो किसी प्रकार का एक्शन लेता है, अगर वह कोई स्टेप उठाता है तो जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है जो रिटर्न्स होते हैं, बॉन्ड्स के जो रिटर्न होते हैं, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वह एक्चुअली में प्रभावित होता है। जैसे अगर हम भारत की बात करें तो भारत का जो सेंट्रल बैंक है, जब वो मॉनेटरी पॉलिसी डिज़ाइन करता है तो उस मॉनेटरी पॉलिसी से जब हम जो है मनी सप्लाई को यानी कि मुद्रा पूर्ति को जब हम कंट्रोल करते हैं तो एक्चुअल में यह जो है इनडायरेक्टली एक्सचेंज को भी प्रभावित करता है और इससे जो है अन्य देशों की जो मौद्रिक नीतियां होती हैं वह भी प्रभावित होती हैं। इसका मतलब होगा कि हम जब मॉनेटरी पॉलिसी डिज़ाइन करेंगे तो इस बात का ध्यान देंगे कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में जो है जो मुद्रा पूर्ति है और जो एक्सचेंज रेट है वो किस प्रकार से बिहेव कर रहा है, उसका व्यवहार कैसा है।
क्लियर बात यहाँ पर। So United State Federal Reserve की जो कार्रवाई होगी वह भारतीय सरकारी बॉन्ड्स के प्रतिफल को प्रभावित करेगी। Option one is correct. Second option की बात करें, भारतीय रिजर्व बैंक की कार्रवाई, ऑब्वियस सी बात है अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कोई भी एक्शन ले रहा है सो उस एक्शन से जो है जो भारतीय बॉन्ड हैं, इंडियन जो बॉन्ड्स हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड्स हैं, उनके रिटर्न पर जो है इम्पैक्ट पड़ेगा। इसके अलावा बात करें मुद्रास्फीति एवं अल्पावधि ब्याज दर, अगर इन्फ्लेशन आता है या जो है शॉर्ट टर्म के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसमें अगर बदलाव हो रहा है तो यह बदलाव भी जो है रिटर्न्स पर इम्पैक्ट डालेगा जो इंडियन बॉन्ड्स होंगे। So according to the question आपका option one two three all of the option is correct, यानी ऑल द स्टेटमेंट इज करेक्ट, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। और अगर तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं तो ऑप्शन नंबर डी जो है हम लोगों का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी कि डी ऑप्शन ये कह रहा है कि वन टू थ्री ये तीनों स्टेटमेंट जो है आपके प्रश्न के अनुसार सही उत्तर है। इसी के साथ बढ़ेंगे हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर आपको विचार करना है और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो विकल्प है, उपर्युक्त जो कथन दिए हुए हैं उनमें से कौन सा विकल्प सही विकल्प है। क्वेश्चन है, यानी ऑप्शन जो विकल्प है वो है आपका केंद्र सरकार द्वारा रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के गवर्नर की नियुक्ति की जाती है। तो ये जो स्टेटमेंट है exactly it is correct statement. Actual में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर्स होते हैं उनका जो अपॉइंटमेंट होता है वो प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति समिति होती है, cabinet committee of economic affairs होता है, उसी समिति के द्वारा निर्णय के आधार पर प्रधानमंत्री के द्वारा या भारत सरकार के द्वारा नियुक्ति की जाती है। So option number one is the correct answer. Second option की अगर हम बात करें तो भारतीय संविधान के कतिपय प्रावधान केंद्र सरकार को जनहित में आरबीआई को दिशा निर्देश देने का अधिकार देते हैं। यहाँ पर जो ये स्टेटमेंट हो गया ये एक्चुअली में क्या है, गलत है। भारतीय संविधान का कोई भी ऐसा प्रावधान, कोई भी अनुच्छेद या सेक्शन सबसेक्शन ऐसा नहीं है जो सरकार को जो है यह दिशा निर्देश देने का अधिकार देता है कि वह आरबीआई को जो है वह कोई दिशा निर्देश दे सकता है। So option number two is incorrect. Option number three की बात करें तो आरबीआई का गवर्नर अपना अधिकार जो है, अपनी जो शक्ति है वो आरबीआई एक्ट 1934 के अंतर्गत से प्राप्त करता है। So this is the correct statement, यानी थर्ड ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन, इस जो है सेगमेंट में सही आंसर है। टू गलत है, यानी फर्स्ट एंड थ्री सही है, और अगर फर्स्ट और थ्री सही की तरफ हम बढ़ेंगे तो केवल वन एंड थ्री, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। I think so there will be no any issue in that. हम लोग बढ़ेंगे इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में किसी वाणिज्यिक बैंक की परिसंपत्ति में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? आपसे पूछा जा रहा है कि जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं उनके जो है जो एसेट होते हैं उन एसेट में, यानी किसे हम एसेट नहीं कहेंगे, किसे परिसंपत्ति में शामिल नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है अग्रिम। अग्रिम की जब हम बात करते हैं इसे हम कहते हैं एडवांस कहते हैं।
जमा, जमा की बात करते हैं तो ये आपका डिपॉजिट्स है, निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट, और इसके अलावा मांग तथा अल्प सूचना पर जो मुद्रा है यानी कि मनी एट कॉल और नोटिस मनी जिसे कहते हैं, वो आपका चौथा ऑप्शन है। तो अगर हम एसेट की बात करें तो एसेट का मतलब होगा कि ऐसा जो है कोई भी उपकरण जो जिस उपकरण के माध्यम से, जिस विकल्प के माध्यम से वाणिज्यिक bank in future return receive करते हैं, उसे हम एसेट के रूप में कंसिडर करते हैं। जैसे अगर हम बात करें सेकेंड ऑप्शन की बात करें, जमा की बात करें, तो जो डिपॉजिट्स होता है ये बैंक का एसेट नहीं होता है, ये एक्चुअल में बैंक की क्या कहलाती है, लाइबिलिटी कहलाती है। क्योंकि जब हम बैंक पे पैसा डिपॉजिट करते हैं, जमा करते हैं, तो बैंक उस केस में जो है एक्चुअल में बैंक का जो बैंक और हमारा जो रिलेशन होता है एक्चुअल में, वो बैंक का रिलेशन डेटर का हो जाता है और मेरा क्रेडिटर का हो जाता है। तो एक्चुअल में बैंक की लाइबिलिटी होती है, जब हम पैसा जमा करते हैं बैंक में तो बैंक की लाइबिलिटी होती है कि हमारी डिमांड पर या after a certain time period वो हमारा पैसा क्या करे, वापस करे। क्लियर बात। और सेम अगर हम अपोजिट केस की बात करें तो अगर बैंक ने हमें लोन दिया हुआ है तो यहाँ पर लाइबिलिटी हमारी हो जाती है कि हमें बैंक को ब्याज के साथ मूलधन की वापसी करनी होगी एट अ टाइम पर या जो समय निश्चित किया गया है। तो यहाँ पर जो डिपॉजिट्स होता है, ये डिपॉजिट कभी भी एसेट के रूप में कंसीडर नहीं किया जाएगा, ये एक प्रकार की लाइबिलिटी होती है। और ये लाइबिलिटी दो प्रकार से हम लोग इसके पहले वाले सेशन में डिस्कस किए हैं। ये दो प्रकार की लाइबिलिटी होती है, एक डिमांड लाइबिलिटी होती है और एक टाइम लाइबिलिटी, यानी कि एक मांग देयता होती है और एक समय देयता होती है। और इस मांग देयता के अंतर्गत दो अकाउंट्स पाए जाते हैं, एक करेंट अकाउंट और एक सेविंग अकाउंट। यानी जो चालू खाता और जो बचत खाता में जो पैसा हम जमा करते हैं, <coughs> यह जमा जो है बैंक की जो देनदारी है वो मांग देनदारी कही जाती है, यानी इसका कोई मेच्योरिटी पीरियड नहीं होता है, इसकी कोई परिपक्वता की अवधि नहीं होती है। यह जब हम मांग करेंगे बैंक हमें इस पैसे को वापस करेगा। बस बट अगर हम टर्म लाइबिलिटीज़ की बात करें तो इसमें आरडी एंड एफडी वाले अमाउंट शामिल होते हैं। और इसमें क्या होता है, ये जो है actually it is payable on demand, payable after a certain time होता है। इसमें एक मेच्योरिटी पीरियड होता है, आफ्टर मेच्योरिटी पीरियड ही जो है इसको बैंक आपको भुगतान करेगा। तो this is called liability. But अगर हम अग्रिम की बात करें तो अग्रिम हो गया, या लोन की बात करें या एडवांस की बात करें, बैंक इस लोन और एडवांस के माध्यम से रिटर्न कमाता है, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर अर्न कर रहा है तो ये बैंक के लिए क्या कहा जाएगा, एसेट कहा जाएगा। अगर बैंक कोई इन्वेस्टमेंट करेगा तो भी बैंक उससे रिटर्न कमाएगा, या बैंक ने अगर जो है अल्प सूचना मुद्रा यानी कि मनी एट कॉल और शॉर्ट नो-, शॉर्ट नोटिस, यानी बैंक ने अगर किसी अन्य बैंक को 24 आवर्स के लिए दिया हुआ है पैसा, जिसको मनी एट कॉल कहते हैं, एंड शॉर्ट नोटिस का मतलब अगर बैंक ने टू टू फोर्टीन डेज के लिए अगर पैसा दिया हुआ है तो उस पैसे को भी एक्चुअल में एक इन्वेस्टमेंट ही कहा जाएगा और उस पर भी बैंक को रिटर्न मिलेगा। तो ये एक एसेट के रूप में कंसीडर होगा। तो ये एसेट हो गया, बैंक इससे पैसा कमा रहा है, ये एसेट हो गया, बैंक इससे पैसा कमा रहा है, बैंक एडवांस या लोन दे रहा है, तो ये आपका एसेट होगा। यानी बैंक जितना भी इन्वेस्टमेंट करेगा रिटर्न कमाने के लिए, दैट इज ऑल एसेट. और जो बैंक रिसीव करेगा, जिस रिसीव के पहले, जिस रिसीव का लाइबिलिटी क्रिएट होगी बैंक के ऊपर कि बैंक को एक सर्टेन समय के बाद देना है, कोई भी लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है, that is called the liability, not the asset. So I think so ये आई, ये पूरा जो आपका ऑप्शन है ये क्लियर हो चुका होगा। अगर हम पूछे कि इनमें से कौन सा एसेट नहीं है शामिल में, एसेट में शामिल नहीं किया जाता है, so option number B will be the correct answer. बाकी अन्य जो तीन ऑप्शन है that is called the asset of bank. Next question की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। द क्वेश्चन इज पूंजीगत निवेश, सॉरी, पंजीकृत विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों के द्वारा, यानी कि जो रजिस्टर्ड हैं, कौन से फॉरेन पोर्टफोलियो जो इन्वेस्टर्स हैं उनके द्वारा उन विदेशी निवेशकों को, यानी ऐसे कोई फॉरेन इन्वेस्टर्स को जो स्वयं को सीधे पंजीकृत किए बिना भारतीय स्टॉक बाजार में, इंडियन स्टॉक मार्केट में जो है निवेश कर सकते हैं या इंडियन स्टॉक मार्केट का वो हिस्सा बन सकते हैं। इनमें से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से क्या जारी किया जाता है, यानी कि जो रजिस्टर्ड यानी कि जो पंजीकृत पोर्टफोलियो निवेशक हैं, एक्चुअल में ये तो पंजीकृत होते हैं, लेकिन अगर कोई ऐसा विदेशी निवेशक जो बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना पंजीकरण के अगर भारतीय स्टॉक मार्केट में पार्टिसिपेट करना चाहता है, भारतीय भारतीय स्टॉक मार्केट में अगर निवेश करना चाहता है, तो वह जो निवेश होगा वह किस इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से कर सकता है, ये आपका ऑप्शन है। तो क्या ये जमा प्रमाण पत्र के माध्यम से कर सकता है? आई थिंक आपका आंसर इसका आप ये समझ पा रहे होंगे, जमा प्रमाण पत्र भारतीय मुद्रा बाजार का, मनी मार्केट का एक इंस्ट्रूमेंट है। ये कोई इन्वेस्टमेंट यानी कि यह स्टॉक मार्केट से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट ये नहीं है, ये मनी मार्केट से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट है, तो ये आपका तो ऑप्शन गलत हो गया। कॉमर्शियल पेपर की बात करेंगे तो मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है ये, ये भी आपका स्टॉक मार्केट का इंस्ट्रूमेंट नहीं है। अगर हम प्रोमिसरी नोट की बात करेंगे तो प्रोमिसरी नोट एक प्रकार का डॉक्यूमेंट्स होता है, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं इसे, जिसमें एक पार्टी दूसरे पार्टी को एक सर्टेन अमाउंट एक सर्टेन समय के बाद देने का वचन देती है और ये वचन पत्र जो है एक लीगल डॉक्यूमेंट के तौर पर काम करता है। कई सारे बैंक इसका यूज करते हैं जब वो आपको लोन देते हैं या जब कोई ऐसा फाइनेंशियल सर्विसेज आप, आपको प्रोवाइड करते हैं। तो इस, इस केस में क्या होगा, option number C, option number B, option number A, ये तीनों ही जो है स्टॉक मार्केट का इंस्ट्रूमेंट नहीं है। एक्चुअल में आपसे केवल और केवल स्टॉक मार्केट का इंस्ट्रूमेंट ढूंढना है। So there is an one option that is called सहभागिता पत्र, जिसको हम कहते हैं पार्टिसिपेटरी नोट्स कहते हैं। तो जो पार्टिसिपेटरी नोट्स है ये एक कह सकते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट होता है उन विदेशी निवेशकों के लिए जो भारत के स्टॉक मार्केट में बिना पंजीकृत किए वह निवेश कर सकते हैं <coughs> इंडियन स्टॉक मार्केट की कंपनियों में। सो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। कई बार एक कंफ्यूजन की स्थिति भी बनती है, <coughs> जरा उसको हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। कई जगह आपको इन शॉर्ट में लिखा रहता है पी नोट्स लिखा रहता है, और कई जगह आप जो है इन शॉर्ट में एक और वर्ड देखते हैं, प्रो नोट्स देखते हैं। तो जहां भी प्रो नोट्स लिखा होगा always it will be consider as a promissory note, यानी वचन पत्र। <laughs> और जो पी नोट्स होता है इसको हम क्या कहते हैं, पार्टिसिपेटरी नोट कहते हैं। पी नोट्स का मतलब कभी भी आप प्रोमिसरी नोट नहीं समझेंगे। पी नोट जहां भी लिखा होगा it is all known as a participatory note. It means इस क्वेश्चन का जो सही आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी जाएगा। I think so there will be no any doubt, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये प्रश्न आपका Current Affairs से संबंधित है और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना भी इसका बनता है। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के बारे में पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन जो है, जो है आपका गलत है। द फर्स्ट ऑप्शन इज, इस योजना का शुभारंभ 17 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर मिस्टर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। And this statement is 100% true statement, ये एकदम 100% सही स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट है, इस योजना की टैगलाइन है सम्मान सामर्थ्य समृद्धि, और ये टैगलाइन आपको याद रखना है because this statement is also true. तो इस जो है टैगलाइन को भी याद रखना है, सम्मान देना है जो विश्वकर्मा वर्कर हैं, आ, उनको सामर्थ्यवान बनाना है और उनकी समृद्धि को लाने का प्रयास इस योजना के माध्यम से सरकार कर रही है। तो इसकी टैगलाइन भी आपको याद रखना, this is the true statement. इस योजना की अवधि 10 वर्ष निर्धारित है। यहाँ पर थोड़ा सा एक लैग आ गया और हम लोग डी ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। इस योजना के तहत प्रथम चरण में अट्ठारह, एटीन पारंपरिक व्यवसायों को शामिल किया गया है। And this is the true statement, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो आपका ऑप्शन नंबर सी में है, बिकॉज जो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना है इसकी जो अवधि है वो 10 वर्ष निर्धारित नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ कितने वर्ष निर्धारित है, 5 वर्ष निर्धारित है। और इसका जो समय होगा वो समय होगा 2023 यानी 2023 से 2028 तक के लिए इस योजना का कार्यान्वयन किया जाएगा। तो ये 10 वर्ष वाला जो आंसर है वो गलत स्टेटमेंट है। इट मीन्स आपका जो गलत ऑप्शन है सी है, और सी ही आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपसे आंसर में यही पूछा गया था। क्लियर है बात? इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। And the next question is also, uh, belong to the current affair. अगर हम बात करें हाल ही में जीएसटी परिषद से सवाल है आपका। जीएसटी परिषद द्वारा online gaming, horse racing and casino पर कितने प्रतिशत तक जीएसटी लागू, लागू करने का निर्णय लिया गया है? जीएसटी परिषद अगर आपने पढ़ा होगा तो ये जरूर जानते होंगे, इस परिषद को ही जिम्मेदारी होती है कि किसी भी आर्टिकल्स पर लगने वाले जीएसटी की दर को बढ़ाना, उसको, उसके स्लैब को चेंज करना, किन वस्तुओं को इंक्लूड किया जाए, किसको एक्सक्लूड किया जाए, इनसे संबंधित सारी जो है सारे डिसीजन जो है यह, अ, जीएसटी परिषद का ही होता है। तो हाल ही में यह डिसीजन लिया गया कि जो गेमिंग, हॉर्स राइडिंग और कसिनो पर जो जीएसटी है उसको बढ़ा करके कितना कर दिया जाए। पहले ये 18% था, लेकिन अभी हाल ही में इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, 28%, यानी कि अभी जो है इस पर 28% जो है जीएसटी इंपोज कर दिया गया है। सो ऑप्शन नंबर डी जो है इस <coughs> इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा।
यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आया वो दैट इज़ 28 परसेंट, यानी option number D is the correct answer. So आज के सेशन में फिलहाल इतना ही। और प्रीवियस जो है वीडियो में आपसे एक सवाल पूछा गया था और वो सवाल था कि किन परिस्थितियों में पूंजीगत लाभ प्राप्त हो सकता है। सो ऑप्शन दिए हुए थे आपके, जब किसी उत्पाद की विक्रय में वृद्धि हो, तो याद रखिएगा दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग, चूंकि आ, आ, किसी भी उत्पाद के विक्रय में वृद्धि से पूंजीगत लाभ नहीं होता है। जैसे अगर मैं ये 50 पेन पहले बेचता था, अगर अब मैं 100 पेन बेच रहा हूँ तो क्वांटिटी बढ़ी है, <coughs> प्राइस में इसके कोई चेंज नहीं आया है। सो, अगर प्राइस में कोई चेंज नहीं आया है तो कोई भी कैपिटल गेन नहीं होगा। लेकिन अगर मैंने ये आ, पेन खरीदा और पेन के खरीदने के बाद इसकी डिमांड बढ़ गई और ये शॉर्ट हो गया मार्केट में, या कुछ ऐसी कैजुअलिटी हो गई जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा कीमती हो गया, तो अगर इस पेन को मैंने हंड्रेड में ख़रीदा और हंड्रेड में खरीद दर है और अगर मैं बेच उसको पाँच सौ रुपये में पा रहा हूँ तो चार सौ रुपये का क्या हो गया, कैपिटल गेन हो गया। यानी ये एक्चुअल में इस वस्तु के बारे में एक एग्जाम्पल था केवल। जैसे आप कोई लैंड खरीद रहे हैं, आप कोई गोल्ड खरीद रहे हैं, यानी आप कोई मेटल खरीद रहे हैं, क्लियर बात, आप कोई सिक्योरिटी खरीद रहे हैं, चाहे शेयर हो गया चाहे बॉन्ड्स हो गया, तो समय के अंतराल पर यानी एक निश्चित समय पर जब उसमें गेन होगा, लाभ होगा, तो उसे हम पूंजी लाभ कहते हैं। क्लियर बात। और उस पूंजी लाभ पर लगने वाले कर को पूंजी लाभ कर कहते हैं, कैपिटल गेन टैक्स कहते हैं। और ये जो कैपिटल गेन टैक्स होता है वो दो टाइप का होता है, एक आपका शॉर्ट टर्म होता है और दूसरा होता है आपका long term capital gain tax होता है। कभी हम लोग टैक्स के बारे में बात करेंगे तो और डिटेल में बात करेंगे, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है जब किसी संपत्ति के मूल्य में प्राकृतिक वृद्धि हो। ऑब्वियस सी बात है, सही है। आपने कोई लैंड लिया, गोल्ड लिया और गोल्ड का दाम अभी आपने 62 जो है थाउजेंड पर 10 ग्राम लिया, आपने 10 ग्राम बासठ हज़ार में लिया, लेकिन अगर वह 2030 तक डेढ़ लाख हो जाए तो आपने कैपिटल गेन किया है, एंड इस कैपिटल गेन पर जो टैक्स लगेगा that is called capital gain tax लग कहते हैं हमें, कहते हैं हम इसे। सो ये प्राकृतिक मूल्य option C, option two is correct. Three की बात करें, जब कोई रंगीन चित्र आप खरीदें या रंग चित्र खरीदें आप और इसकी लोकप्रियता <coughs> बढ़ने के कारण <coughs> उसके मूल्य में क्या हो जाए, वृद्धि हो जाए, तो this is called also a capital gain, इसे भी कैपिटल गेन ही कहा जाएगा। Option number three is the correct statement. It means two and three is correct. Two and three आपको ढूंढ लेना है इसमें से, केवल टू और थ्री इज करेक्ट, यानी कि option number B will be the correct answer. ये आपका जो है करेक्ट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, और इसी के साथ ये आपके प्रीवियस वीडियो का प्रश्न था और इस जो है वीडियो का आपके सामने आज का प्रश्न है। ये क्वेश्चन देखने में आपको बड़ा लग रहा होगा लेकिन है बहुत ही आ, आ, आसान सा, <coughs> आंसर करने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। और ये प्रश्न आपका Current Affairs से ही है, पीएम विश्वकर्मा योजना से ही है। पीएम विश्वकर्मा योजना के संदर्भ में आपको निम्न विकल्पों पर आपको विचार करना है और <coughs> याद रखिएगा सही विकल्प आपको बताना है।
चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इस योजना के तहत यानी कि तेईस को स्टार्ट किया गया, ये तो अभी हम लोगों ने पढ़ा है, लेकिन यहाँ पर एक फंड जोड़ दिया गया है। तेरह हज़ार करोड़ रुपए की वित्तीय परिव्यय के साथ इस योजना को एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना के रूप में शुरू किया गया है। पहला स्टेटमेंट है। दूसरा, इस समय, इस वर्ष, इस योजना की जो समयावधि है वो पाँच वर्ष है, यह भी हम लोगों ने देखा भी है। यह पहल पारंपरिक कलाकार और शिल्पकारों पर ध्यान केंद्रित कर, केंद्रित करते हुए छोटे व्यवसायों का समर्थन करने वाली यह एक प्रकार की योजना है। इसके अंतर्गत इस योजना के तहत कारीगर, शिल्पकार एवं पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र और आईडी कार्ड के माध्यम से मान्यता प्राप्त की जाएगी। सो ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको बताना है कि एक दो सही है, एक दो तीन सही है, तीन चार सही है या सभी ऑप्शन क्या है सही है। सो, ये आज का आपका प्रश्न रहा, इसको ज़रूर जो है कमेंट बॉक्स के माध्यम से कीजिएगा और अगर किसी प्रश्न में कहीं कोई डाउट है तो उस प्रश्न को भी आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से लिख सकते हैं और हम लोग अगली बार जो है जब हम लोग वीडियो फ्रेम करेंगे तो आपके उन प्रश्नों को भी शामिल करते हुए अपने सेशन को आगे बढ़ाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग फिर अगली, अपनी अगली वीडियो में कुछ और नए प्रश्नों के साथ, कुछ और नए Current Affairs के क्वेश्चन के साथ। आप सभी का तब तक के लिए वेरी वेरी थैंक यू, धन्यवाद।